नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel Yogacharya hanuman में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करेंगे हमारी बॉडी में फैटी लिवर की प्रॉब्लम हो जाती है तो उसको कैसे ठीक करें, आयुर्वेदिक औषधि और डाइट आहार किस तरीके का लेना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले बता देता हूँ, फैटी लिवर अपने लीवर में जब फैट की प्रॉब्लम बढ़ जाती है तो इसकी प्रॉब्लम हो जाती है। तो दोस्तों इसके जो फैटी लिवर होता है ये अपने लीवर के जो राइट साइड में लीवर होता है उसके ऊपर फैट बढ़ जाने की वजह से हो जाता है। तो दोस्तों अब मैं बात करता हूँ इसमें क्या क्या सिम्टम्स दिखाई देते हैं, जैसे पेट में बार बार दर्द होना या पेट में जलन होना, भारीपन होना, जी मिचलाना, शरीर का वजन कम या ज़्यादा हो जाना, इसमें कई तरह के जैसे बार बार मल त्याग करने जाना, इसमें कई तरह की प्रॉब्लम हो सकती है दोस्तों। तो मैं बता देता हूँ आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो ये सिम्टम्स दिखे तो आपको एक बार डायग्नोज ज़रूर करा लेना चाहिए कि आपको फैटी लिवर की प्रॉब्लम है या नहीं है। तो फैटी लिवर में ये सिम्टम्स आपको दिखाई देंगे तो आप समझ लेना कि आपको फैटी लिवर की प्रॉब्लम है, या फिर लीवर की साइज बढ़ जाना, पेट के ऊपर हिस्से में या बीच में दर्द होना, इस तरीके के सिम्टम्स या लक्षण दिखाई देते हैं आपको, तो आप समझ जाना कि मेरे को और ये फैटी लिवर की प्रॉब्लम है। और जिनको ज़्यादातर शराब पी, पीते हैं उनको ये प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, क्योंकि अल्कोहलिक लिवर डिजीज़ भी हो सकती है उनको। तो दोस्तों अब बात करते हैं इनके कारण क्या है, क्या इनके एक कारण से पहले मैं बताता हूँ इसके और भी सिम्टम्स आपको लक्षण दिखाई दे सकते हैं, जैसे पहले से बड़ा कोई तरल पदार्थ या फिर त्वचा या आंखों में पीलापन होना, अधिक आसानी से खून बहने की प्रॉब्लम हो। तो ये अब बात करता हूँ इसके फैटी लीवर होने के कारण क्या है। जो अपना लीवर होता है, लीवर के ऊपर फैट चर्बी ज़्यादा बढ़ जाना, उसको इसकी वजह से ये अपने लीवर फैटी लीवर की प्रॉब्लम हो जाती है। इसमें जो आप कुछ एक्सरसाइज नहीं करते हैं, कुछ भी खाते पीते रहते हैं सारे दिन, अपना मेटाबॉलिज्म ठीक अच्छा नहीं रहता, तो ये फैट बढ़ जाता है, तो इसको लीवर सेल्स में इकट्ठा हो जाता है। तो ये आपको कोज इसमें बताता हूँ, इसमें मोटापा, मेन मोटापा इसकी प्रॉब्लम होती है, मेन इसका कारण होता है, या फिर अपने ब्लड में वसा का ज़्यादा को हो जाना, मधुमेह, डायबिटीज़, जेनेटिक्स या तेज़ी से वजन बढ़ जाना, इस तरह की प्रॉब्लम आपके शरीर में हो, या फिर आपकी कोई टेबलेट खा रहे हो और टेबलेट की साइड इफेक्ट हो रही है तो भी आपको मतलब फैटी लिवर की प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों सबसे पहले आपका ओबेसिटी और आपका डायबिटीज़, ये आपको मेन दो कारण माने जाते हैं फैटी लिवर बढ़ने के। तो इसके दो टाइप्स होते हैं, एक तो अल्कोहलिक, एक नॉन अल्कोहलिक। इसमें जो अल्कोहल लेते हैं, शराब जो पीते हैं, उनको ज़्यादा ये प्रॉब्लम हो सकती है, और जिनको शराब नहीं लेते उनको भी ये प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि उनको जब खाना खाते हैं तो वो अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होता, तो वो ब्रेकडाउन करने में दिक्कत होती है, जिस कारण अपने टिश्यूज में फैट्स इकट्ठा हो जाते हैं, इसका वजन दस परसेंट से अधिक फैट बढ़ जाता है, इस वजह से ये जो उनको प्रॉब्लम हो सकती है।
तो दोस्तों जैसे अपना लीवर का काम क्या होता है, पित्तरस जो बाइल जूस होते हैं वो बनाने का काम करता है और अपने वसा को तोड़ने का काम करता है, पिघलाने का काम करता है, ये विषैले पदार्थों को ख़त्म करता है। तो अपनी सबसे पहले जो इसका महत्वपूर्ण हो, हंड्रेड में से नाइन्टी रोगियों को ये प्रॉब्लम शराब की वजह से होती है और दस परसेंट ऐसे भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप शराब बिल्कुल ना पिए। और जब इसकी पेट की चर्बी, वेट ज़्यादा नहीं होता किसी का, सिर्फ पेट ज़्यादा निकल जाता है, जो पेट होता है वो ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि जब अपनी पेट की चर्बी होती है ज़्यादा बढ़ने से इसीलिए बढ़ जाती है तो फैटी लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप कोई भी अल्ट्रासाउंड करवा सकते हैं या फिर लीवर का टेस्ट करवा सकते हैं, आनुवंशिक भी आनुवांशिक भी हो सकती है। किसी को जैसे वायरस के कारण सूजन हो जाती है तो हेपेटाइटिस सी भी बोला जाता है, या फिर गर्भवती महिलाओं में भी ज़्यादातर फैटी लीवर की प्रॉब्लम देखी जाती है, या फिर जिनको पी सी ओ डी की शिकायत रहती है, ओवरी हार्मोन्स इनबैलेंस हो जाते हैं, तो इस तरह की प्रॉब्लम होती है दोस्तों। ये इसके मेन कारण हो गए। तो दोस्तों मैं बात करता हूँ कि आपको मैं एक औषधि बता देता हूँ, उसके बाद आपको डाइट के बारे में बात करूँगा। तो औषधि के बारे में बात कर रहा हूँ। औषधि में सबसे पहले आती है एक आप जो औषधि आयुर्वेदिक औषधि है, ये आपको कम से कम तीन महीने यूज करनी है। तो वो औषधि आपको शरीर में बहुत फ़ायदा करेगी, फैटी लीवर को जड़ से ख़त्म कर देगी। वो रामबाण औषधि है आपके शरीर में, तो उसका नाम है कुमारी आसव। कोई भी के कंपनी की ले सकते हो। इसको आपको तीन महीने यूज करना है। आप खाना खाने के बाद एक घंटे बाद इसको यूज करना है, सुबह और शाम। और आपको मैंने लास्ट वीडियो में बताया लौकी का जूस, आपको लौकी का जूस भी यूज करना है और कुमारी आसव, ये रामबाण औषधि है आपके लिए फैटी लीवर में। फिर मैं बात करता हूँ, इसमें मैं बता देता हूँ सर्वकल्प क्वाथ, उसको पाउडर बना के आपको गर्म पानी के साथ लेना है, या फिर आप नॉर्मल यूज कर सकते हो इसको सर्वकल्प क्वाथ को गर्म पानी के साथ। इसको दोस्तों अब बात करता हूँ आपको आहार में क्या क्या लेना है। आहार में आपको सबसे पहले बता देता हूँ कि जो आप मॉर्निंग डाइट में एक गिलास गुनगुना पानी जरूर पिए, उसके पश्चात आप नित्य कर्म करें या फिर फिर हल्का नाश्ता ले, उसमें चार से पाँच भीगी हुई बादाम ले, एक चम्मच मेथी दाना गिलास में भिगो, रात में भिगा हुआ जो आप थो, थोड़ा सा स्प्राउट किया हुआ वो मेथी दाना ज़रूर ले, और एलोवेरा और आंवला का जूस पीना चाहिए। फिर आपको कम से कम योगा करना चाहिए। उसके बाद मैं बता देता हूँ नाश्ते में आपको कोई भी जैसे मौसमी सब्जियों के साथ उपमा, सूजी या फिर दलिया से ये आपको उबले हुए अंडे, गेहूं की रोटी, ये आप दलिए में कोई भी एक चीज़ यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करता हूँ जैसे दिन में आपको मट्ठा ज़रूर लेना, छाछ ज़रूर पीनी है, उसमें जीरा, धनिया, सौंफ मिला के आपको यूज करना है, और तीन या चार चपाती लेनी है आपको, वो भी मिक्स आटे की। ज़्यादातर आपको मिक्स आटे की लोगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। जैसे चने या गेहूं का दोनों का आटा मिक्स होना चाहिए, उसकी रोटी आपको बहुत फ़ायदा करेगी फैटी लीवर में। अब बात करता हूँ शाम को आप पाँच बजे हर्बल चाय और हरी सब्जियाँ लेनी है, सब्जियों का सूप लेना है और रात में सिर्फ उबली हुई सब्जियाँ और दाल भी ही लेनी है, या खा सकते हो तो दो रोटी से ज़्यादा नहीं खानी है आपको। तो सब्जियों में क्या क्या खाना चाहिए? सब्जियों में आपको जैसे करेला, लौकी, टिड्डा, गाजर, चुकंदर, लहसुन, सरसों, ब्रोकली, पत्ता गोभी, फूल गोभी और टमाटर, अदरक, ये चीज़ें आपको यूज करनी है दोस्तों। और डिब्बे बंद की सब्जियां और बिल्कुल यूज नहीं करनी है। जो फल में आप क्या बता देता हूँ, फल में सेब बहुत फ़ायदेमंद है, एवोकाडो, अंगूर और नींबू और आप संतरा, पपीता। दोस्तों ये चीज़ें आपको यूज करनी है। अब बात करता हूँ इसमें आपको जो मैंने आयुर्वेदिक औषधि बताई है, इसको आपसे कम से कम तीन से तीन से छः ग्राम या फिर दस ग्राम आप ले सकते हो जो आयुर्वेदिक, या फिर एक ढक्कन जो दवाई होती है वो ले लेनी है कुमारी आंसू की। या आपको हंड्रेड परसेंट रामबाण इलाज है दोस्तों फैटी लीवर में कुमारी आंसू, मैं बार बार आपको रिपीट कर रहा हूँ। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि ये जो फैटी लीवर में आपको योगा की एक्सरसाइज करनी ज़रूरी है। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक्यूप्रेशर पॉइंट के बारे में बताऊंगा, जो जादुई पॉइंट है होगा आपके फैटी लीवर में। तो दोस्तों मैं आपको इस डाइट चार्ट की फ़ोटो भी डाल दूंगा, आपको क्या यूज नहीं करना, क्या नहीं खाना चाहिए। आपको बाहर की मसाले वाली चीज़ें बिल्कुल नहीं खानी है, क्योंकि जितनी आप मसाले वाली चीज़ें खाओगी वो आप फैट बढ़ाएंगे, क्योंकि आप कुछ हार्ड एक्सरसाइज करते नहीं हो, वर्कआउट करते नहीं हो, तो आपको ये चीज़ें आपको बहुत नुकसान करती है, आपका फैट बढ़ा देती है, जो आपका बेली फैट है वो ज़्यादा बढ़ जाता है, इसकी वजह से आपको फैटी लीवर की प्रॉब्लम होती है। तो दोस्तों इसमें ज़्यादातर आपको चिकनाई वाली चीज़ें बिल्कुल यूज नहीं करनी है, चिप्स, केक, पिज़्ज़ा, मिठाई, आपको शुगर वाली चीज़ें कोई भी यूज नहीं करनी है। और जैसे कॉफ़ी, दूध, ऐसे चीज़ें आपको बहुत कम यूज करनी है। तो दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छा टॉपिक लेकर। Thank you दोस्तों।